So hey friends, welcome back to my channel. भाई आज फाइनली हमारे साथ है the epic the new generation Swift. जैसे कि आप देख पा रहे हो भाई गाड़ी आ चुकी है Rourkela यानी कि उड़ीसा में, और ये गाड़ी बिलोंग करती है ऑर्बिट मोटर्स। अगर आपको भाई मारुति की कोई भी गाड़ी लेनी हो तो इनका नंबर आपको मिल जाएगी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आज करेंगे इस गाड़ी का, भाई आप लोगों ने बहुत सारी वीडियो देखी होगी इस गाड़ी से रिलेटेड, लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ एक्स्ट्रा जो है जानकारी मिलेगी इस गाड़ी से रिलेटेड। तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें क्योंकि आपको मिलेगी एक कंप्लीट जानकारी द न्यू स्विफ्ट को लेके। तो चलिए भाई बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं इस एपिक गाड़ी यानी कि the new generation Swift. So दोस्तों ये इसका टॉप ऑफ द लाइन यानी कि जेड एक्स प्लस वाली गाड़ी, और ये गाड़ी आपको मिलेगी टोटल पाँच वेरिएंट के साथ, राइट। और पाँच वेरिएंट में आपको ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है जेड एक्स प्लस, और जेड एक्स प्लस में ही आपको मिलेगी सारे फीचर्स जो कि न्यू यहाँ पे किया गया है इंट्रोड्यूस, ओके। और जैसे कि भाई न्यू जनरेशन स्विफ्ट है तो इसमें आपको पूरी तरह से एक्सटीरियर इंटीरियर को जो है बदल दिया गया है। और अगर बात करें भाई इंजन की तो आपको मिलेगी कि न्यू इंजन यानी कि इसके के सीरीज को कर दिया गया है replace with Z series engine के साथ, और 1.23 सिलेंडर। तो भाई इसका कैबिन नॉइज भी जो है आपको सुनाऊंगा, यानी कि कैबिन के अंदर कुछ नॉइज वगैरह आती है या फिर नहीं आती है वो भी जानेंगे इस वीडियो में, राइट। और जैसे कि यहाँ पे देखो इसका फ्रंट का प्रोफाइल, तो पहले आपको बता दूं कि भाई नया तो भाई बहुत सारी यहाँ पे दिखने वाली है, यानी कि जो नई फीचर्स वगैरह न्यू लुक यहाँ पे, उसके साथ और एक चीज़ शायद आपको पता नहीं होगा वो है इसका डायमेंशन। जी हाँ दोस्तों, डायमेंशन जो है इस गाड़ी का चेंज हो चुका है हल्का फुल्का, नॉट कंप्लीटली बट पार्शियली। तो जैसे कि इसका लेंथ अगर मैं बात करूँ तो इसका लेंथ अभी मिलेगी आपको 15 एम एम ज़्यादा ओल्ड स्विफ्ट के मुकाबले। इसका हाइट जो है वो आपको मिलेगी 10 एम एम कम ओल्ड स्विफ्ट के मुकाबले। तो थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा कम हुआ है, बट इसका व्हील बेस एंड इसका जो विड्थ है ना वो आपको मिलेगी बिल्कुल सेम टू सेम, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं की गई है। सो ये एक जो था इन्फॉर्मेशन, होप सो आपको पता नहीं होगा क्योंकि भाई इसके बारे में मैंने जितना वीडियो देखा है तो शायद उसमें नहीं बताया गया, लेकिन इसमें मैंने आपको बता दिया कि डायमेंशन में जो इस गाड़ी का चेंज हुआ है हल्का फुल्का। देन एक्सटीरियर क्रोम की यहाँ पे फर्स्ट टाइम अगर देखा जाए, फर्स्ट टाइम यहाँ पे मारुति ने क्रोम की जो लाइनिंग वगैरह भाई गाड़ी से हटा दी है। दिख रहा है क्या कहीं पे आपको? नहीं ना। स्पोर्टी, जैसे कि आपको पता है भाई स्विफ्ट को जो है लोग काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी बनाते हैं बाहर से, बट यहाँ पे कंपनी ने सोचा कि क्यों ना मैं इस गाड़ी को एक स्पोर्टी लुक भी दे दूँ, तो स्पोर्टी के हिसाब से सब कुछ यहाँ पे दी जा रही है। यानी कि आपको मिलेगा ग्लॉसी वाली ट्रीटमेंट, स्मोकी का हेडलाइट जो कि इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टीनेस जो है बनाती है फ्रंट से भी। तो फ्रंट की ओर अगर देखेंगे फीचर्स तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि आपको मिलेगा यहाँ पे स्मोकी डिजाइन एलईडी की हेडलाइट का पूरा प्रोफाइल। ओल्ड स्विफ्ट तो उसमें आपको थोड़ी सी ब्रॉड मिलती थी, बट यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे स्लिक कर दिया गया इसका हेडलाइट का पूरा प्रोफाइल। डीआरएल आपको मिले यहाँ पे बूमरिंग शेप में।
This is the DL का पार्ट एंड आपको मिलेगी प्रोजेक्टर टाइप की एलईडी की हेडलाइट, राइट। इंडिकेटर आपको ठीक इसके बॉटम में हैलोजन बेस में रखा गया है एंड आपको मिले यहाँ पे एलईडी की फॉग लाइट, जबकि बहुत सारी कंपनियां अभी अपनी गाड़ियों से फॉग लाइट को रिमूव कर रही है, वहीं मारुति अभी भी अपनी गाड़ियों में ये जो फीचर वो रिटर्न कर रही है। तो आपको यहाँ पे एलईडी की fog light with black colour की, यानी कि मैट ब्लैक कलर की हाउसिंग के साथ एंड द ग्लॉसी वाली यहाँ पे ग्रिल जो कि की गई है भाई चेंज न्यू स्विफ्ट में, और ये आपको मिलेगी थोड़ी सी ब्रोड, थोड़ी सी स्लीक स्टाइल में एंड पूरी जो है कर दिया गया है ग्लॉसी के साथ, यानी कि पियानो ब्लैक कलर में। इसका जो लोगो, मारुति का जो लोगो ना, वो पहले मिल रहा था इसके भाई ग्रिल के ऊपर, बट इसको रिप्लेस करके थो, थोड़ा सा ऊपर में जो है अभी लगा दिया गया है, यानी कि इसका जो स्विफ्ट का लोगो आपको मिलेगी ठीक इसके ऊपर, जैसे कि देख पा रहे हो। एंड नीचे आपको मिल जाती है एक ब्लैक कलर की स्किड प्लेट जो कि रखा गया है मैट कलर में। तो this is the front profile of a new gen Swift. और ये गाड़ी आपको मिलेगी छः मोनोटोन एंड आपको मिलेगी तीन डुअल टोन के साथ भी। अभी आते हैं भाई इसके साइड प्रोफाइल की ओर। सो भाई डायमेंशन तो मैंने आपको बता दिया भाई गाड़ी का डायमेंशन कितना क्या चेंज हुआ है एंड आपको मिलेगी 163 mm का ग्राउंड क्लियरेंस अनलेडन, राइट। तो ये आपको मिलेगी 163 mm का, तो इसका ट्रैवल आपको काफ़ी सही मिल जा रहा है। अभी आते हैं अलॉय के ऊपर, जो कि मुझे लगता है काफ़ी खूबसूरत, और ये आपको मिलेगी प्रिसिशन कट डायमंड कट की अलॉय के साथ। ये इसका जो टॉप एंड वेरिएंट है आपको मिलेगी यहाँ पे 15 इंच की अलॉय और साइज यानी कि प्रोफाइल आपको मिल जाते हैं 185 बाई 65। फ्रंट में आपको मिलेगी वेंटिलेटर डिस्क एंड रियर आपको मिल जाते हैं यहाँ पे ड्रम ब्रेक का फीचर। 37 लीटर का रखा गया इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी और ये गाड़ी आपको मिलेगी ओनली पेट्रोल इंजन के साथ ही, फिलहाल के लिए ओनली आपको मिलेगी पेट्रोल के साथ ही। एंड बाकी फीचर्स भाई सी पिलर में इसका जो डोर हैंडल को रिमूव कर दिया गया है एंड आपको मिलेगी एक रेगुलर शेप में इसका जो rear door handle body colour में रखा गया है एंड हल्का फुल्का यहाँ पे ग्लॉसी का पैटर्न मिल जाती है इसके सी पिलर में। देन इसका जो बी पिलर मिले यहाँ पे मैट ब्लैक कलर वाली एंड रिक्वेशन का बटन मिल जाती है यहाँ पे बोथ, यानी कि driver and co driver side में भी। This is the co driver side and उधर मिल जाते हुए मिलना ही चाहिए ना, तो वो भी मिल जा रही है। देन इसका ओ आर का पार्ट मिल जाती है यहाँ पे बॉडी कलर वाली विथ टर्निंग इंडिकेटर माउंटेड इसके ऊपर। ओके, सो रियर से अभी आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी को। And this is the rear profile and same आपको मिलेगी यहाँ पे थोड़ी सी स्लीक डिजाइन के साथ इसका रियर प्रोफाइल भी, और इसको भी कर दिया गया है पूरी तरह से चेंज। एंड स्मोकी जो पैटर्न है वो भी आपको देखिए इसके टेल लाइट में, जैसे कि आपको मिल जाते हैं फ्रंट की ओर यानी कि फ्रंट हेडलाइट में, वैसे आपको दी जा रही है इसके टेल लाइट के प्रोफाइल की ओर भी। एंड सी शेप में आपको मिल जाती है यहाँ पे रियर कॉम्बिनेशन एलईडी की टेल लाइट। ये देखो इसका शेप।
है ना कभी ज़बरदस्त। और indicator this one halogen base, reverse light मिली यहाँ पे हेलोजन बेस में, ठीक है ना। तो ये हो गया इसका टेलर का पूरा प्रोफाइल स्विफ्ट का। एंड आपको मिलेगी रिवर्स पार्किंग सेंसर चार, नो कॉस्ट कोटिंग यहाँ पे भाई चार मिल जा रही है, पूरी कंप्लीट आपको मिल जा रही है यहाँ पे। रिफ्लेक्टर आपको मिले यहाँ पे हॉरिजॉन्टली, रिवर्स पार्किंग कैमरा को आपको थोड़ी सी यहाँ पे ब्रॉड से मिल जा रही है, देखो। Then सुजुकी का लोगो, स्विफ्ट यहाँ पे जो ब्रांडिंग है ना भाई, यहाँ पे जो और एक चीज़ लिख देता भाई क्या <laughs> भाई एपिक करके अगर लिख देता और भी मजा आता देखने में। तो स्विफ्ट के यहाँ पे ब्रांडिंग हो गया, ऊपर मिल जाती है यहाँ पे rear wiper, defogger, high motor stop lamp, antenna भाई हाँ एंटीना को हल्का फुल्का चेंज करनी चाहिए थी कंपनी को, देखिए। बट यहाँ पे मिल जाती है यहाँ पे स्टड टाइप की एंटीना ब्लैक में रखा गया है। तो ये हो गया इसके टेल लाइट का पूरा प्रोफाइल। भाई लगे तो इसका बूट भी आपको दिखा दूँ, मैग्नेटिक बटन आपको मिल जाती है इसको ओपन करने के लिए। और ये हो गया इसका बूट स्पेस, आपको मिलेगी 265 लीटर का बूट स्पेस। थोड़ी सी आपको यहाँ पे डीपर साइड में रखा गया है, यानी कि देखोगे ना हल्का से यहाँ पे आपको डीप मिल जा रही है, ज़्यादा नहीं है। एंड आपको और क्या मिलेगा, आपके यहाँ पे मिल जाती है भाई लगेज हुक, दिस वन कहाँ गया भाई, ये देखो बूट लैम्प दी जा रही है। And this is the spare wheel का पार्ट। और साइज आपको मिलेगी भाई 14 इंच की, इसका जो स्पेयर व्हील का जो पार्ट है, चलो ठीक है। और यहाँ से पकड़ के इसको कर देते हैं बंद। और ये हो गया देखिए इसका मैग्नेटिक बटन ओपन करने के लिए। सो हो चुकी है भाई एक्सटीरियर के बारे में। अभी चले चलते हैं गाड़ी के अंदर, और अंदर आपको क्या क्या फीचर्स, क्या क्या अपग्रेडेशन किया गया है उसके बारे में जानते हैं पूरे डिटेलिंग में, ठीक है। So this is the dashboard area, ये देखो भाई स्पोर्टीनेस आपको ओनली नहीं मिलेगी बाहर में, आपको मिलेगी इसके इंटीरियर साइड में भी, यानी कि इसके डैशबोर्ड के एरिया में भी। देखो तो कंप्लीट ब्लैक में जो इसका थीम रखा गया है, ताकि अगर डर्ट वगैरह लगे तो इतना पता भी ना चले। तो काफ़ी एक तरह से देखा जाए काफ़ी सही चीज़ है। सो ये उसका डैशबोर्ड का area and door panel, this one is the door panel आपको मिलेगी यहाँ पे कंप्लीट ब्लैक सेटिन कलर का यहाँ पे एक ट्रीटमेंट दी जा रही है। देन आपको मिलेगी टेक्सचर हल्की फुल्की यहाँ पे। देन आपको मिलेगी यहाँ पे soft touch, soft touch, hard plastic, power के स्विच वगैरह मिल जाते हैं यहाँ पे। ऑटो अपना फीचर मिल ड्राइवर साइड में, this one and this one is the electrically foldable O R B M, fold होगी एडजस्ट होगी, लॉक होने का यहाँ पे बटन दी जा रही है, ठीक है। बोटो होल्डर स्पेस आपको मिलेगी यहाँ पे चार स्पीकर, दो ट्विटर का जो feature, and this one is the height adjustment के लीवर, ओनली ड्राइवर साइड मिल जाती है, <laughs> वो यहाँ पे दी जा रही है। देन फैब्रिक के सीट आपको ऑफर करी जाती है भाई स्विफ्ट में, बकेट टाइप की सीट, इसका जो विड्थ है ना वो आपको काफ़ी जो हैवी मिलने वाले है। देखिए इसका भाई लेंथ देखिए और इसका जो चौड़ाई देखिए, काफ़ी हैवी है भाई, आप जब बैठोगे ना पूरा जो है इसके अंदर घुस जाओगे। तो चले भाई अभी अंदर बैठ के बात करते हैं। हाँ भाई आपको ये भी दिखा दूँ भाई, हुड ओपनर एंड इसका जो फ्यूल ओपनर, ठीक है ना। देन दिस साइड मिल जाती है आइडल स्टार्ट का स्विच, लाइट लेवलर, देन डमी यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल, स्टार्ट का स्विच। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका मैं आपको की दिखा दूँ। सो ये हो गया इसका की। की में भाई कोई भी चेंजेस नहीं है, सेम आपको मिलेगी दो ही यहाँ पे बटन लॉक अनलॉक का, और मारुति के यहाँ पे लोगो ब्लू कलर में, ठीक है। सो ये हो गया इसका की। एंड हाँ अभी आते हैं द मेन फैक्टर, यानी कि डैशबोर्ड के बारे में। अगर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे, अर्गोनम के हिसाब से देखा जाए तो भाई गाड़ी में चेंजेस हुआ है। आप बोलोगे भाई वो क्या है कि नहीं भाई, अगर आप आ, अच्छे से देखोगे ना, प्रॉपरली देखोगे तो इसका जो डैशबोर्ड का जो एरिया है ना वो देखिए हल्की सी यहाँ पे टूवर्ड्स ड्राइवर साइड की ओर देखिए हल्की सी यहाँ पे आपको मिल जाती है, यानी कि ये जो पार्ट है ना ये स्ट्रेट ना देखिए, हल्की सी आपको मिलेगी टिल्ट टूवर्ड्स ड्राइवर साइड, यानी कि जो ड्राइवर है ना ड्राइविंग करते टाइम उसका ध्यान ना भटके और इजीली वो जो है टच स्क्रीन को भी देख सके, उसी हिसाब से थोड़ी सी आपको यहाँ पे टिल्ट मिल जाती है टूवर्ड्स ड्राइवर साइड में। एंड इसका जो पैटर्न वगैरह देखिए, कट्स वगैरह यहाँ पे मिल जा रही है, थोड़ी सी जो है उभर के आ रही है भाई आगे की तरफ। एंड आपको मिलेगी आप सेटिंग कलर की एसेंट यानी कि लाइनिंग दी जा रही है। And this one is the nine inch की टच स्क्रीन एंड ग्लॉसी वाली जो है ट्रीटमेंट मिल जाती है इसके सराउंडिंग में। स्टार्ट करते हैं भाई, स्टार्ट करना तो बनता है। सो, भाई ये हो गया स्टार्ट इसका टच स्क्रीन। एंड आपको मिलेगी यहाँ पे wireless Android Auto Apple CarPlay feature, Bluetooth, average range यहाँ पे शो करेगी और टाइम, म्यूजिक, कनेक्ट वगैरह यहाँ जैसे देख पा रहे हो, कनेक्ट करना पड़ेगा, राइट। वॉइस कमांड और क्या है भाई, जीपीएस, टाइम जोन एंड आपको मिलेगी यहाँ पे मारुति कनेक्ट का फीचर भी, ठीक है। सो ये हो गया इसका टच स्क्रीन। और उसके नीचे आपको दी जा रही है हाँ भाई रिवर्स पार्किंग कैमरा का क्वालिटी भी तो आपको दिखाना है ना, वो भी दिखा देते हैं। सो भाई ये देखो इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा का क्वालिटी, भाई सब कुछ आपको बताऊंगा पूरा डीपली, ठीक है ना, लेकिन आपको गाइडलाइन आपको नहीं ऑफर करती है भाई। ये देखो तो ये होगा इसका कैमरा का क्वालिटी, ठीक है, ये देखो। देन अभी बारी आती है भाई, हाँ क्लस्टर भी देख लेते हैं। तो क्लस्टर ये रही और आपको मिलेगी वही सेमी डिजिटल क्लस्टर, यानी कि आपको मिलेगी दो डायल यहाँ पे भाई, स्पीडोमीटर एंड टेकोमीटर का, और एक देखिए यहाँ पे डायल आपको राउंड नहीं मिलेगी, ओपन रखा गया। तो भाई यहाँ पे कोई राउंड शेप नहीं है, सिंपल एक जो है कांटा दिया गया है, ताकि जो बोलते हैं ना एक रगड़ लुक, भाई एक रगड़ लुक टाइप के आपको यहाँ पे मिल जाता है इसके क्लस्टर के एरिया में। जब ड्राइव करोगे तो आपको वही वाली फीलिंग आएगी इस गाड़ी को जब आप ड्राइव करोगे ना, ठीक है। एंड इंजन टेम्परेचर यहाँ पे शो करेगी, फ्यूल का जो वहाँ पे हो गया। देन uh, एक एम आई डी यानी कि मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले बीच में दी जा रही है, जहाँ पे एवरेज फ्यूल इकोनॉमी, रेंज और क्या है ट्रिप, हाँ ये हो गया भाई Odometer, trip A, trip B. And इसको अगर पुश करेंगे यहाँ पे आपको driving time, total idle stop time, motion, motion front and rear, torque power, acceleration brake वगैरह आपको यहाँ पे दिख जाएगी। सो ये हो गया इसका क्लस्टर का एरिया, राइट। देखिए कैसे भाग रही है। <laughs> देन अभी आते हैं स्टीयरिंग व्हील के ऊपर। लेदर रैप्ड आपको मिल जाते हैं स्टीयरिंग व्हील एंड ग्लॉसी का भी जो यूज किया गया है आपको मिले यहाँ पे क्रूज कंट्रोल का फीचर, और के सारे कंट्रोल्स मोड यहाँ पे चेंज कर सकते हो। टेलीफोन के कंट्रोल्स यहाँ पे दी जा रही है, विथ वॉइस कमांड का यहाँ पे एक बटन दी जा रही है, दिस वन। देन ये आपको मिलेगी फ्लैट बॉटम, ये देखो सुजुकी का लोगो आपको मिल जा रही है। लाइट के कंट्रोल्स आपको मिले यहाँ पे ऑटो हेडलैम्प का feature, this one is the washer and wiper के कंट्रोल इसके लेफ्ट हैंड साइड में। एंड इसका स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगी टिल्ट के साथ, ये देखो टिल्ट आपको मिल जाती है। हाँ, इसके बारे में आपको बता दिया था पहले ही। देन ये हो गया इसका आईआरवीएम का पार्ट, ये आपको मिलेगी मैनुअल के साथ। रीडिंग लैंप, हेलोजन बेस, अभी भी mica placing, vanity mirror, ticket holder, grab handle and space की बात करें, कर लेते हैं भाई स्पेस के बारे में। स्पेस आपको मिल जाती है एक हल्का फुल्का डोर पैनल में, हल्का फुल्का है। Second one is the glove box, this one. Third one is the twin cups holder, this one. And एक हल्का सा छोटा सा स्पेस ये देखो यहाँ पे दी जा रही है, तो आपको इतना स्पेस मिलेगा इसके फ्रंट रो में ही। बाकी अभी चार्जिंग पोर्ट की बात करें तो भाई डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस करेगी इसके जो चार्जिंग पोर्ट वगैरह है, क्योंकि इस गाड़ी में मिल जाती है आपको यूएसबी का पोर्ट, ये देखो राइट, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, वायरलेस चार्जिंग का भी फीचर ये देखो यहाँ पे दिया जा रहा है। तो फ्रंट रो वालों के लिए आपको मिलेगी यहाँ पे तीन ऑप्शन, रियर में भी आपको दिखाऊंगा भाई, don't worry for that. And आपको मिलेगी एसी के वेंट्स यहाँ पे, देन ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ऐसे दी जा रही है इसके ठीक नीचे, ये देखो ऑटो के यहाँ पे बटन। एंड ये हो गया इसका जो टैप जो है कंट्रोल कर सकते हो, और ये हो गया इसका जो है फैन का स्पीड अप एंड डाउन करने के लिए आपको मिल जाती है। बलून टाइप की दी जा रही है भाई, ये जो कंट्रोल्स वगैरह है, ये देखो स्टार्ट हो गया भाई। तो फ्रंट रो के बारे में बात हो चुकी है। हाँ आपको और एक चीज़ दिखा दो भाई, प्रैक्टिकल बताया था ना मैंने आपको, ये देखो auto down auto up, only driver side में फोल्ड कर सकते हो इलेक्ट्रिकली, राइट। देन और प्रैक्टिकल के बारे में बात करें, कर लेते हैं भाई। देखिए मेरा जो हाइट है वह सिक्स फुट थ्री इंच का, छः फुट के ऊपर का बंदा हूँ, और ड्राइवर सीट मैंने रुके और अच्छे से मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लूँ, थोड़ा ज़्यादा पीछे कर लिया था मैंने, हाँ अब सही है। तो ये देखो मैं जो है अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लिया हूँ और आराम से यहाँ पे बैठ पा रहा हूँ। मेरा हेड रूम देखो डिसेंट मुझे मिल जा रहा है और अच्छी तरह से यहाँ पे बैठ पा रहा हूँ ड्राइव करने के लिए, बिल्कुल सही है। बस यहाँ पे हम शोरूम के अंदर खड़े हैं, आई मीन बैठे हैं, वरना मैं ड्राइव करके इसको ले जाता। तो ये हो गया इसका ड्राइवर सीट कंफर्ट, यानी कि अगर आपका हाइट ज़्यादा है तो आपको स्विफ्ट में कैसा क्या मिलने वाला है इसके ड्राइवर सीट में, ठीक है। और जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, इसका जो बकेट टाइप सीट रखी गई ना वो काफ़ी डीप आपको मिलेगी, यानी कि पूरा जो आप इसके अंदर घुस जाओगे तो आपको पूरा होल्ड करके रखेगी, वो काफ़ी सही लगता है। एंड uh, हल्का फुल्का यहाँ पे आपको मिलेगी सोफ़ा टाइप जैसे देख पा रहे हो पैटर्न वगैरह, ये काफ़ी सॉफ्ट आपको मिल जाती है। Adjustable head rest this one, यानी कि फ्रंट रो में भाई <laughs> ठीक है। एंड ये हो गया इसका एडजस्ट वाली गियर लीवर की गाड़ी है, ऑटोमेटिक वाली। एडजस्ट का यहाँ पे गियर लीवर जैसे देख पा रहे हैं, गाड़ी आपको मिलेगी मैनुअल के साथ भी, ठीक है ना। सो ये हो गया इसका फ्रंट रो के बारे में, यानी कि स्विफ्ट के बारे में। तो चले चलते हैं अभी इसके रियर सीट में, and rear seat comfort check करते हैं मैं कैसा क्या इसका रियर सीट कंफर्ट है। एंड तीन बंदे बिठा के मैं आपको दिखाऊंगा कि तीन बंदे बैठेंगे तो उनको कैसा क्या कंफर्ट मिलता है इसके रियर सीट में, क्योंकि गाड़ी है फाइव सीटर वाली, राइट। तो चलो भाई चलते हैं इसके रियर सीट में। सो, आपको और एक चीज़ दिखा दूँ इस गाड़ी में, वो है इसका डोर ओपनिंग। ये देखो इसका डोर ओपनिंग देखो, not exactly 90 degree but इसका जो डोर ओपनिंग है ना वो लगभग जो है यहाँ पे 70 डिग्री तक जो है खुल जाती है। 70 या फिर 60 में मान के चलो भाई, इतना मुझे <laughs> ज्योमेट्री के ऊपर आइडिया नहीं है, आप देख के बताना। और इसका जो डोर ओपनिंग का जो भाई पार्ट है ना, यहाँ पे आराम से आप जा सकते हो, आराम से बाहर निकल सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली जितना मुझे लग रहा है। यहाँ पे देखिए भाई कितने आपको मिलेगी लार्ज ओपनिंग। और इसका डोर पैनल देखिए आपको थोड़ी सी यहाँ पे जो है ब्रॉड शेप में रखा गया है, तो आपको कोई दिक्कत तो आने वाली है नहीं। देन रियर सीट, इसको थोड़ा सा साइड करते हैं इसका बैलून वगैरह को। तो फ्रंट सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर लिया था। अभी चलते हैं इसके रियर सीट में और देखते हैं भाई रियर सीट में कंफर्ट कैसा क्या है। पहले मैं बैठ के देखूँगा, उसके बाद तीन बंदे यहाँ पे बिठाएंगे। तो चलो अंदर पहले बैठ जाते हैं भाई गाड़ी के। और ये देखो भाई, हाँ खोल देता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे अंधेरा लग रहा है मुझे, अब सही है, खुला खुला लगेगा। तो रियर सीट देखो भाई, ठीक है, सही लग रहा है नो डाउटली। और आपको मिलेगी सिक्सटी फोर्टी का भी यहाँ पे फीचर। देन हेडरूम देखो भाई, हेडरूम अगर आपका हेड ज़्यादा है तो अगर आप पूरा ऐसे बैठोगे ना तो आपको डिसेंट ही, देखिए डिसेंट ही मिल जा रहा है इसका हेडरूम। एंड uh, अगर नी रूम लेग रूम की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छा खासा मुझे मिल जा रहा है स्पेस। और इस साइड मिल जाता है आपको सीट पॉकेट्स, और यहाँ पे हल्का सा आपको मिलेगी कर्व, ठीक है ना। और रिक्लाइन एंगल सही है, यानी कि डिसेंट है, राइट, डिसेंट आपको मिल जा रही है। और सिक्सटी फोर्टी मैंने आपको बता दिया, adjustable head rest, partial tray मैंने आपको बता दिया था भाई। एंड आपको मिलेगी रियर वालों के लिए यहाँ पे देखिए एसी के वेंट्स दी जा रही है। देन आपको मिलेगी दो यहाँ पे एक टाइप ए, दूसरे आपको मिलेगी टाइप सी वाली यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट दिख रहा है तो ये देखो टाइप ए टाइप सी दो आपको दी जा रही है। विथ आपको मिलेगा कि स्टोरेज का यहाँ पे फीचर, ये देखो यहाँ पे, राइट। तो काफ़ी सही बात है भाई। डोर पैनल यहाँ पे आपको मिलेगी, हाँ भाई ये हार्ड प्लास्टिक है, हार्ड प्लास्टिक है यहाँ पे, टेक्सचर हल्का फुल्का, बोटो होल्डर है यहाँ पे। And grab handle, this is another grab handle. Reading lamp आपको मिलेगी ओनली वन, वो भी आगे की तरफ, बीच में यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया जा रहा है, पूरी यहाँ पे खाली लग रही है। तो ये हो गया इसका रियर सीट। एंड अभी तीन बंदे बिठा के दिखाते हैं आपको इस गाड़ी में। चलो तो भाई तीन यहाँ पे भाई हमारा साथ देने के लिए आए हैं और भाई को मैं थोड़ा सा रिक्वेस्ट किया भाई थोड़ा सा आके यहाँ पे बैठ के देखें कि भाई इनको कंफर्ट कैसा क्या मिल रहा है। देखिए तीन बंदे यहाँ पे आपको बैठ के देखेंगे, height weight I mean height and health आप जैसे देख पा रहे हो। और भाई यहाँ पे बैठेंगे, मैं फ्रंट रो से आपको दिखा दूँ, कंफर्ट के बारे में बात करते हैं अभी।
दे दीजिए
भाई गाड़ी बंद कर दीजिए। तो तीन बंदे देखिए यहाँ पे आराम से बैठ पा रहे हैं। तो भाई कुछ आपको इशू आ रहा है क्या? शोल्डर रूम भाई थोड़ा सा हो गया, हो रहा है क्या, दिक्कत हो रहा है क्या शोल्डर रूम में? लेकिन बीच में आपको हल्का सा थोड़ा सा जैसे कि शोल्डर रूम में अगर कोई हैवी बंदा बैठ गया तो बीच में, हाँ, वरना अगर जैसे कि भाई का हाइट मैंने आपको दिखाया, इतनी हाइट के हेल्थ के बंदा अगर बैठेंगे तो आराम से तीन बंदे यहाँ पे बैठ सकते हैं। और स्विफ्ट का रियर सीट है काफ़ी कंफर्टेबल। भाई रिक्लाइनिंग कैसा क्या है इस गाड़ी का?
एक्सीलेंट एक्सीलेंट
एक्सीलेंट अच्छा है कंफर्टेबल है।
हम्म
तो तीन बंदे यहाँ पे जैसे कि भाई बैठ पा रहे हैं और फाइव सीटर की गाड़ी है, तो अगर आपके फैमिली में पांच बंदे ट्रैवल करना चाहते हैं तो आराम से यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। तो भाई थैंक यू थोड़ा सा यहाँ पे आने के लिए।
एक्सीलेंट है बहुत अच्छा है कंफर्टेबल है।
ओके, तो तीनों भाइयों का राय जैसे हम लोगों ने सुन लिया।
हमें बहुत अच्छा लगा।
और शोल्डर रूम हल्का सा, जैसे कि अगर बीच में कोई हैवी बंदा बैठ जाएगा तो हल्का सा यहाँ पे शोल्डर रूम में, हाँ हाँ हल्का सा है।
हल्का सा थोड़ा सा ओवरऑल ठीक है।
बाकी भाई ओवरऑल ठीक है ना भाई, हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी है भाई <laughs> और क्या है।
हम्म।
ठीक है भाई, थैंक यू थैंक यू. तो अभी आपको सुना तो इसका भाई कैबिन में कुछ नॉइज वगैरह आता है या फिर नहीं आता है, तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और सुनते हैं भाई अंदर बैठ कर आराम से। और ये हमने किया स्टार्ट, ये देखो राइट, तो गाड़ी हो चुकी है स्टार्ट और साउंड अभी सुनते हैं गौर से। अभी इनिशियल स्टेज है तो थोड़ा सा यहाँ पे हाइप में है, यानी कि इसका जो टेकोमीटर है वो अभी डाउन में आएगी, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। ये देखिए डाउन हो गए। तो अभी सुनो नॉइज वगैरह <laughs> ठीक है, कुछ आ रही है क्या भाई? यही तो है खासियत भाई मारुति का, थ्री सिलेंडर के साथ आपको मिलेगी भाई पूरी रिफाइनमेंट इसका इंजन एंड नॉइज वही, यानी कि केबिन नॉइज जीरो आपको मिलेगी इस गाड़ी में, जैसे कि आपको पहले था। बाकी स्टैंडिंग कंडीशन में है, जब चलाएंगे तभी मैं आपको बता सकता हूँ भाई रनिंग कंडीशन में कैसा क्या इसका नॉइज आता है कि नहीं आता। बट स्टैंडिंग कंडीशन में यहाँ पे देखिए बिल्कुल जीरो आपको मिलेगा इसका जो है केबिन नॉइज है। अगर मैं इसको रेस देता हूँ, राइट। तो चलिए अभी इसका इंजन आपको दिखा दूं, गाड़ी को भी बंद करते हैं। सो, भाई ये हो गया इसका इंजन का पूरा प्रोफाइल। एंड देखिए आपको मिलेगी एक न्यू इंजन यहाँ पे जेड सीरीज वाली इंजन, जो कि आपको मिलेगी थ्री सिलेंडर के साथ। एंड अगर पावर फिगर की बात करें तो हल्का यहाँ पे कम हुआ है ओल्ड स्विफ्ट के मुकाबले, यानी कि आपको मिलेगी 81 पीएस की पावर एंड 111 एनएम का टॉर्क एंड माइलेज, जिसके लिए गाड़ी इंडिया के सबसे ज़्यादा पसंदीदा है वो है इसका <laughs> माइलेज। भाई माइलेज जो है बढ़ चुका है 25 के एम पी एल। जी हाँ दोस्तों, 25 का जो है क्लेम करते कंपनी, तो ये काफ़ी शानदार आपको मिलेगी अभी गाड़ी। एंड सिटी रोड में डेफिनेटली इस गाड़ी का कोई भी मुकाबला है नहीं। तो ये हो गया इसके इंजन का पूरा प्रोफाइल वगैरह। देखिए पूरी आई मीन शॉर्टेज देखे रखा गया है, कुछ ऐसा नहीं है भाई मैशा वगैरह आपको दिखेगी। आपको मिलेगी यहाँ पे इंसुलेशन पैडिंग भी। और हाँ भाई इसका बोनेट थोड़ा सा हैवी हो चुका है क्योंकि इस गाड़ी का जो वेट भी हल्का सा बढ़ गया है ओल्ड स्विफ्ट के मुकाबले, तो थोड़ी सी यहाँ पे हैवी लग रही है इसका बोनेट का पार्ट। एंड अभी देखिए आवाज़ सुनिए। सो ये हो गया इसके इंजन का पूरा प्रोफाइल वगैरह। एंड नाउ सेफ्टी, सेफ्टी को लेके लोग काफ़ी ज़्यादा करते हैं क्रिटिसाइज मारुति को, है कि नहीं? तो भाई मारुति ने सोचा क्यों ना सेफ्टी फीचर्स भी बढ़ा दी जाए गाड़ी में, और इसी सोच के साथ मारुति ने अपनी न्यू जेन स्विफ्ट को जो है दे दी है छः एयरबैग का फीचर, वो भी आपको मिलेगी स्टैंडर्ड, यानी कि लेते हो इसका बेस्ट वेरिएंट तो भी आपको मिलेगी सिक्स एयरबैग, टॉप तो वैसे आपको मिलने वाली है, तो सिक्स एयरबैग आपको मिलेगा आज स्टैंडर्ड फीचर न्यू स्विफ्ट में। उसके साथ मिलेगा A B, hill hold control, electronic stability program, reverse parking sensors, wide angle rear parking camera, security alarm system, door and hood, ISOFIX, all seat belt reminder and high speed alert system मिल जाती है न्यू स्विफ्ट यानी कि न्यू एपिक स्विफ्ट में। तो दोस्तों आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी भाई गाड़ी को लेके। एंड सो अभी बारी आती है भाई प्राइसिंग की, तो स्विफ्ट का जो प्राइस वो वेरी करती है, यानी कि अगर लेते हो इसका बेस तो उसका प्राइस एक्सट्रीम प्राइस आ जाती है भाई सिक्स पॉइंट फोर नाइन लाख और वो जाती है नाइन पॉइंट फाइव लाख तक। और ये इसका टॉप ऑफ द लाइन है, Z X A plus A G S वाली गाड़ी है। और आपको मैनुअल का प्राइस भी बता दूं एंड ए जी एस का प्राइस भी आपको बता दूं। तो मैनुअल का जो प्राइस एक्सरूम प्राइस वो आपको आ जाएगी eight point nine nine lakh. And अगर भाई एजिस की बात करूँ तो एजिस का जो एक्सरूम प्राइस आ जाती है भाई नाइन पॉइंट फोर नाइन लाख। अगर ऑन रोड की बात करें तो मैनुअल का आ जाएगा भाई ऑन रोड प्राइसिंग Rourkela में दस लाख चौबीस हज़ार। अगर भाई एजिस की बात करें तो उसका जो प्राइसिंग आ जाएगा ऑन रोड में दस लाख नब्बे हज़ार, ठीक है। तो प्राइसिंग फीचर्स आपको सारा कुछ बता दें इस वीडियो में और अच्छी तरीके से इसका जो रिव्यू हमने किया एंड गाड़ी के बारे में आपको हर एक जानकारी मिल गई होगी, होप सो। तो भाई यही था आज का video this new gen the epic Swift के बारे में। एंड आपको ये गाड़ी और इसके फीचर्स कैसा लगा मुझे comment में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं में, धन्यवाद।